राम ने बुलाया विपक्ष ने ठुकराया आज का ये देश है मारा जो राम सबरी के थे जो राम केवट राच के थे जो अहिल्या के तारण हार थे उन्हें कॉंग्रेस पार्टी बीजेपी और राश्ट्रिय स्वेम सेवक संग का बता रही है मंदिर जब बन जाएगा सोच न जाराण है क्या होगा देश हमारा आप देख रहे हैं ये देश है हमारा अमीश देवगान के साथ नमस्कार व्योस मैं हूँ अमीश देवगान और आप देख रहे हैं देश का सबसे लोख प्रिये वीकेंड का रिक्राम ये देश है हमारा एक तरफ प्रधान मंत्री का 11 दिन वाला प्रण है अनुस्ठान है अयोध्या में प्रभू श्री राम लला का भवे सम्मान है तो दूसरी तरफ विपक्ष का सियासी व्यवधान है क्योंकि शायद विपक्ष श्री राम के नाम पर परिशान है तबी कॉंग्रेस की अगवाई में तमाम विपक्षिदल प्रान परतिश्टा कारेक्रम का भाहिशकार बायकॉट कर रहे हैं जो राम सबरी के थे जो राम केवट राज के थे जो अहिल्या के तारण हार थे उन्हें कॉंग्रेस पार्टी बीजेपी और आरेसेस का बता रही है और मुद्दा सिर्फ आयोध्या जाने से इंकार का नहीं है व्यूएस प्रेस कांफेरंस हो रही है प्रेस रिलीज जानी की जा रही है नेता आयोध्या में कारिकरम के खिलाफ बैयान दे रहे हैं ऐसा महौल बनाया जा रहा है कि जैसे कॉंग्रेस ने कारिक्रम का बॉयकॉट करके कोई बहुत महान काम कर दिया है लेकिन खुद कॉंग्रेस के ही कुछ नेता अपनी पार्टी को आईना दिखा रहा है हिमाचल में कॉंग्रेस के बहुत बढ़ नेता और वहां की सरकार के मंत चाहरे प्रमोत किष्टम से लेकर गुजरात कॉंग्रेस के पूर्वा ध्यक्ष और राहूल गांदी के बेहत करीबी रहे अर्जुन मोडवारिया तक अपनी पार्टी के फैस्टे पर सवाल खड़े कर रहे हैं और कॉंग्रेस की कई राज्ये कायों में विरोध हो रहा है तो राम ने बुलाया विपक्ष ने लियोते को ठुकराया श्यावर राम चंद्र की अयोध्या के भव्य राम मंदिर में अब बस राम लला पधारने वाले हैं इस बीच प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने विशेश पूजा की शुरुवात कर दी है ग्यारा दिन का विशेश अनुस्ठान आरंब कर रहा हूं इस पवित्र अवसर पर मैं परमात्मा के स्री चर्णों में प्रात्रा करता हूं कि आप मुझे आशिरवात दे ताकि मन से वचन से कर्म से मेरी तरफ से कोई कमी ना रहा है प्राण प्रतिष्ठा के दिन गर्ब ग्रह में मैं 140 करोड देश्वासियों का प्रतिनिधी बन कर जाओंगा प्राण प्रतिष्ठा की मंगल गड़ी गर्ब ग्रुह में उस पल क्या कुछ नहीं होगा मेरे मन में मेरे रदे के हर स्पंदन में 140 करोड भारतिय मेरे साथ होगे हर राम भक्त मेरे साथ होगा क्या ये कारिक्रम धार्मिक है अगर ये कारिक्रम धार्मिक है तो क्या विधी विधान से हो रहा है धर्मशास्र से कुछ किया जा रहा है चारों शंकराचारिय, चारों पीठ, स्पष्ट रूप से कह चुके हैं कि एक अधूरे मंदिर की प्रान प्रतिष्ठापन नहीं की जा सकते। प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने नासिक के काला राम मंदिर पहुँचकर विशेश पूजा अर्चनाभी की इस बीच राम मंदिर की प्रान प्रतिष्ठा पर विपक्ष घिरता नजर आ रहा है। कुछ दिन पहले तक जो लोग कह रहे थे कि नोता मिला तो वो जरूर दर्शन के लिए जाएंगे। अब उन्होंने प्रान प्रतिष्ठा के कारेक्रम में जाने से साफ इनकार कर दिया है। जो आस्ता रखने वाले लोग हैं वो आज भी जा सकते हैं, कल भी जा सकते हैं, परसो भी जा सकते हैं। सवाल ये है कि राम मंदिर से दूरी क्या इन सियासी दलों की मचबूरी है। आज जनता के बीच इसी सवाल के साथ होगी जोरतार बहस तो किसी का परिचे नहीं है कोई कह रहा है कि ये विधी विधान से कारक्रम नहीं हो रहा तो कोई कह रहा है ये बीजे पी और आरेसस का इवेंट है लेकिन आज के तीन बड़े मुद्दे क्या है आज की बहस के बड़े मुद्दे है राम मंदिर को सियासी मुद्दा बनाने की कोशिश हो रही है किस तरफ से राम मंदिर पर कॉंग्रेस एक बार फिर क्या फश चुकी है पोलिटिकली ट्राप हो चुकी है तीसरा बड़ा सार और मेरे साथ आज कौन-कौन मेमान है परिशे करा दिता हूँ मेरे साथ जुड़ा है स्वामी धिपांक का अध्यात्मिक गुरु है जोरदार तालियों से अभिरंदन करिए संजीव जा है आम आदनी पार्टी के विधायक है प्रवक्ता है जोरदार तालियों से उनका प्रवक्ता भार्टी आपका अपिरंदन है तो प्रेम शुक्रा जी आद की शुरुआत आपτί हैIRामपर बताईगे पहला तो जूटही है कि विधी विधान से पूजा नहीं हो रही है काशी के आदरणी श्री गनेश शास्त्री द्राविड जी जो सबसे बड़े मुहुर्त मारतंड इस देश के हैं उन्होंने अविजीत मोहुर्त में सरवार्थ स्थिधियोग में रवी पुष नक्षत्र में इस पूजा का मोहुर्त निकाला है अब गणे शास्त्री से बड़ा विद्वान जो है वो पवन खेडा तो नहीं है दूसरा प्रश्ण है कि यह जो है राजनितिक कारेक्रम हो गया इस कारेक्रम का निमंत्रन स्रीराम जनंब्व में तीर्तक्षेत्र नियासने दिया है हर अठीरिजित्ट उन्हे जानते नहीं अब उन्हें नहीं जानते हैं और उन्हें पादियों को प्रसंद करने के लिए निर्दोश कार सेवकों का राम भक्तों का रक्त बहा करने सर्यू के जल को लाल करने का कुकर्म की आता हर कोई जानता है तो वो अभी यही कह रहे हैं कि हम आलोग कुमार जी को नहीं जानते हैं वो प्रभु राम चंद्र को जानते हैं इसमें ही संशे है तो श्री राम जनम्भू में तीरक्षीतर का प्षेत्रा प्षाधर है, अब तीरुमाला तीरु देवस्थानम में, अगर कोई कारकरम होगा, तो निमंत्रक कौन होगा?्Barert का नियास बॉर्ड ओड होगा. श्री सिधिविनायक मंदिर में होगा तो कौन होगा निमंत्रक? श् पहले लिख दिया है भूत पिशाच निकट नहीं आवे महावीर जब नाम सुनावे तो आयोध्या में जब कोतवाल स्वाम हनुवान जी बैट रहे हैं तो भूत पिशाच कैसे निकट जाएंगे यह प्रश्ण तो है जी वो कहते हैं भूत पिशाच निकट नहीं आवे महावीर जब नाम सुनावे आप तो नास्तिक है आपने पता नहीं सुना है कि नहीं सुना क्या आपको पूछा चाता हूं कि कई बार होता है कि कुलहडी गलती से पैर पर लग जाना है लेकिन कई बार होता है कि पैर ही लेक यह चंपत राय का बुलावा है यह चंपत राय जी बुला रहे हैं राम नहीं बुला रहे हैं राम तो निश्पक्ष है राम सब के हैं राम सबसे प्रेम करते हैं सब को बुलाते हैं चंपत राय बुला रहे हैं शंक्राचार्या नहीं जा रहे हैं चारों शंक्राचार्या नह नहीं जा रहे हैं क्योंकि शंक्राचार्या जी के हिसाब से ओनरेबल शंक्राचार्या ने कहा है यह एक पोलिटिकल इवेंट है 2024 के चुनाओं की तैयारी है यह भाजपा का एक एवेंट है और प्रांप्रतिष्ठा जिस तरीके से होनी चाहिए वह रही नहीं नियूद आपने चारों शंक्राचार्या की बात करें हो दो क्या है हमारा कोई नहीं हो चिट्ठी की कॉपी मेरे पास है आप कहें तो आप सक पहुंचा सकता हो क्या आपको लगता नहीं है कि शंक्राचारे का मुद्दा की आर्डेकर आप अप मूरत के भी एक्सपर्ट हो गए हैं देखिए बड़ी क्लियर सी बात है मैं थोड़ा समय लूँगा निशला नंजी जो अनुरेबल शंक्राचारियां है उन्होंने कहा मंदिर अपूर्ण है प्राम का मुद्दा यूज नहीं कर पाएंगे प्राइम मिनिस्टर को और भाजबा को जल्दी है दूसरी बात क्या आपको लग रहा है कि 2024 में यह मुद्दा यूज करना चाहते हैं कोशिश कर रहे हैं इन तीन मिधानसभा चुनावों के अंदर तो कोई राम मंदिर की प् सब कुछ एलेक्शन के लिए आप नेता पी नहीं है लेकिन आप अध्यात में गुरू है मैं आपसे जाना चाहता हूं यह सब कुछ चुनाव के लिए हो रहा है और यह भुलावा राम का नहीं है चंपतराय का है दिखिए अपने विचार आप जितना मर्जी बोल सकते हैं कह सकते हैं चमपत राई जी भी कोई राजनेतिक व्यक्ति नहीं है जितना व्यक्ति का तुने जानता हूँ और जब किसी को इन्विटेशन जाता है तो वो ट्रस्ट का निजी मैटर होता है ट्रस्ट किसे दे पर सोचिए मैं ट्रस्ट की उधारता मानता हूँ ट्रस्ट ने उने भी दिया जिनके शाशनकाल में कारसेवकों पर गोलियां चली और कारसेवकों ने ये कहा मरते मरते के शा दूसरा महूरत की हम लोग चर्चा कर रहे हैं महूरत मनुष्य के लिए होता है महादेव के लिए नहीं यह अपने दिमाग में गाट बान लीजे और आप बात कर रहे हैं आप बात कर रहे हैं राम नौमी पर होता तो अच्छा होता यहीं ना कह रहे हैं राम नौमी पर होता परमादर्निये आधिगुरु शंक्राचारे भगवान जो कह रहे हैं उनकी व्यक्ति राय या उनका विचार सराखों पर उन्होंने किसी एक व्यक्ति को कहा सिंगल व्यक्ति को चुनकर किसी सन्यासी को फोन किया कि आप मत जाईए दो की चिट्टी आपने गिनवा दिया और दो की चिट्टी आने दीजिए उसके बाद ये तीसरा तर्क निकालेंगे और तीसरी सुनिये कितनी कितनी रामनोमी जा चुकी है आप जानते हैं 500 रामनोमी जा चुकी है तब प्रान प्रतिष्ठा की चर्चा थी कहीं है हम लोग मात्र एक बात कहना चाहते हैं अच्राइकि भाव की और यह कहूं कि 500 वर्स के संगर्चों की अदालत के निश्कर्चों की और करोड़ों परिवारों में उठें व्यमर्चों कि प्राणप्रतिष्ठा कुछ साधारन काम नहीं है बात कर लें किर दो महीं ने बात कर लें घ्र याम बात WILL दूर मैं प्रशन्द चिन उठाया जाता हूं कि जितना हम लोगों को टोका जाता है जितना सनातन को उन्मूलन की बात की जाती है इस भगवा पर प्रशन्द चिन उठाया जाता है भाई सहब यही प्रशन्द चिन उठाने की हैसियत ओकात आपकी किसी दूसरे पर नहीं है क्योंकि आप तेह कीजे कि सामने वाला कब तक कह लेगा और आप जब तक सूनेंगे जब तक कोई कहता है वरना राम के बिना इस देश में क्या कोई रहता है कोई देश तक कोई ने लिए लेकिन अगर विपक्ष चला जाएगा तो क्या किसी का घट बढ़ जाएगा क्या आपको लगता नहीं है कि निवाता तो सब को मिला अगर चाना है तो चले जाते इसमें हर्थ क्या था अब मेरा सवाल यह अब कई बार हमने देखा है कोई रोजे नहीं रखते लोग लेकिन उसके बाद भी वो इफ्तारी कर लेते हैं पहली बात कि भगवान राम के दरशन के लिए हम किसी बुलावे का इंतजार नहीं करेंगे बिल्कुल भगवान श्रीराम के दर्शन के लिए दिल्ली से हम लगातार पिछले चार मेने से ट्रेन भरबरक लोगों को भीज रहे हैं कि वहवान स्री राम के दर्शन करें अर्विंद के जी पहले भी जा चुके हैं तो इसमें किसी का इंविटीशन का इंद्जार तो हमने को इनवाइट करेगा तो जाएंगे और नहीं करेगा तो नहीं जाएंगे कि दूसरी बात मुझे यह लगता है कि देखिए जब हम प्रभुष्री राम की बात करते हैं तो हम उनके रामराज की परिकल्पना कर ले कि प्रभुष्री नाम ने किस तरह की रामराज की परिकल्पना की थी जहां किसी तरह का कोई द्वेश का भाव ना हो किसी तरह का संकट किसी पर ना आए कोई विप्रना हो तो मुझे लगता है सत्ता में जो लोग बैठें उनकी जिम्मेदार यह है कि प्रभू स्री नाम ने जिस रामराज की परिकल्पना की थी उनके उस रामराज की परिकल्पना पर हमकाम करें लेकिन चौती बात मुझे लगता है जो प्रेम श शंक्राचार्ज ने जिस मठकी इस्थापना की ती और सनातन धर्म के पचारपशार की जिम्मेदारी भी जिसकराचार जी के पास है तो अगर माले जिए दो ही सफीर नहीं आ रहे हैं तो क्या वो भूठ पिसाच है क्या स्तनात्य धर्म की महिमा को आप समझने क्या कह रहे हैं एक प्रेम शुक्रा जवाब दिन किस तरह से लोग जो हैं चीजों को भठकाते हैं पहली बात जान लीजिए कि दो शंक्राचारियों का पत्र आपने पढ़कर सुना जी कौपी मेरे मद्रान जनमभूतबी थीर्तिक्षेत नेयाज के ट्रस्टी हैं तो तीन शंक्राचार सीधे हो गए यहां तो तीन शंक्राचारियों के बारे में मैं कह रहा हूं किया यह न ही कह रहा लेकिन भूत schreiben है जो कहते हम सनातन को मिटा देंगे भूत ब्रेथ है Artsley वह वह संकल्प करेगा उसके लिए जो है आप देवतुल्य शब्दों का प्रयोग तो नहीं करेंगे जो कहेंगा कि एड्स है सनातन उसको क्या आप देवता कहेंगे लाक इंकार करें भारत राम की धर्ती है नहीं मतब विपक्ष बोले की नहीं देखिए सेकुलर होना चाहिए यह हो इसको करना कहते हैं हो सकता है कि कुछ विपक्ष के दल जो मेरी जानकारी है उसमें शिफ्टेना उद्दव ठाक रहे हैं जनता दल उनाइटीड हो सकता है वो इस कारेक्रम से दूरी ना बनाए लेकिन विपक्ष के कई दलों ने एक मौका दे दिया है अमिष देवगंजी मैं शुरुवात वहां करूंगा जो आपने का राम सब के हैं विपक्ष ने कब भारत के प्रधान मंत्री श्वर्गी श्री राजीव गानधी के पर्यासों से उहां का ताला खुला था पहला यहां बिर दिख्कत है बताँ अमिश जी आधी अधूरी हनुमान चालिशा पढ़ने का प्रमान यही होता है उसमें पहला ही दोहे में है बल बुधिविद्या देहि मोही हरहु कलेश विकार ना इनका कलेश दूर हुआ न विकार दूर हुआ यह भूत पिसाज के चक्कर में पढ़ गए प्रभुश्री राम वो महान अवतार हैं कहते रावन से जाकर घ्यान लो मैं मानता हूं इस बात को कि राम को राजनीती में के पेंच में उसके डिबिया में उसकी ब्रैंडिंग करने का काम बढ़के जुट्टे पाटी ने किया इस देश में और यह प्रान प्रतिष्ठा बहुत स्वागत है भव्व्य स्वागत है भग एंकार वश्निमंत्रन है चंपतराय का उससे लेकर किसी पार्टी को यदि थोड़ी और सुविदा है उसको यह नहीं कह सकते यह राम का बुलाबा है तो राम का विरोध है राम का विरोध इस धर्ति पर राम पर खून बहाने वालों का नफरत ठैलाने वालों का आग लगा विरोध है बच्पन में भी तो सुने होंगे देखो यह दिवानों ऐसा काम न करो राम का नाम बदनाम न करो जी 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 आप समझे इतनी सी बात जिस पार्टी के प्रवक्तार जिसको नेता को समझ मने आई तो यह जुन जुना बजाते रहे राम की राजनीती करते रहे मेर प्रश्णिगे है जी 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 भारत राम के प्रती हमेशा इसको बोलना अच्छा नहीं लगता राम मैं देश है कृष्ण मैं देश है लेकिन सोचिए सोचिए अभी अभी बहुत अच्छी बहुत सुन्दर बात करी अभी सत्ते जी ने बड़ी सुन्दर बात करी और मैं 50 साल तक इंतजार करना पड़ा 500 साल की तबस्या करनी पड़ी 500 साल प्रभूराम को उनका महल नहीं मिला जो महल प्रभूराम का हक था भगवान राम तिरफाल में थे और इस देश की कई सरकारे आती गई और जाती गई यही हुआ तिरफाल में थे प्रभुराम लेकिन उस तरफाल से निकल के साड़े 500 साल बाद राजाराम अपने घर आ रहे हैं इसलिए ये दिव्य और भव्य है और आपने सही कहा कि जो सबको प्रान प्रतिष्टा देते हैं उनकी प्रान प्रतिष्टा कौन कर सकता है लेकिन उनको प्रान और प्रतिष्टा का ये हक भी कोट के और के बात मिला है वो भी हिंदुस्तान के अंदर सोचिये सोचिये कितनी बड़ी बात है स्वामी दिपांकर मैं इतना कहना चाहरा हूं मुझे आज सत्य जीत भाई की एक बात बहुत अच्छा लगा उन्होंने कहा कि रा चाहता हूं जी आप सब युवा यहां पर बैठे हैं अपने अपने आप मोबाइल भी रखते होंगे सब लोग एक बार चेक करकर बताईए कि कौन से देश का आराध्य अदालत में कभी गया है गूगल पर सर्च किजे क्या यही चीज आप कभी वैटिकन के बारे में या मक ले स्कुर्ळिकन के प्रति ससंगे जिसने राम ने चोदा वर्ष जो जिया जीवन सो जिया था कि छोड़ने सब ख्वाईश निशकाम होने के लिए राम ने खौया बहुत कुछ राम होने के लिए एक बार किसी को कहते हैं कि राम तो संबौधन हो जाता है और दो बार का य आता कि यह डूल राम तो वेदना हो जाता है राम राम और चार बार का यह तो संकीर्थन हो जाता है और जीवन प्रेंथ चनों तो मोक्ष को जाता है आप जाए न जाए वो आपकी इच्छा मगर राम के विशे में एक शब्द भी बोला जाए तो वो मर्यादित हो अमर्यादित बिल्कुल यह अपनी सही बात बोली मैं जी मर्यादित मर्यादित रहे हैं उसी राम को आचारेदी पांकर रोधराजणीती में घसीटते हैं उसी आप सुनिये जरा सुनिये जरा सुनिये जरा सुनिये बोलता हूं लेकिन जो सच और अच्छा दिखता है उसको उसको उसके सामने में जुक्य प्रणाम भी करता हूं और मैं शंक्राचारिया के बारे में ना जादा जानता था और ना मेरा मेरा को इंटरस्ट मेरे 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 लेकिन अस्तिक हो आपको शंक्राचार आप बोले तो दीजिए ना सर इसलिए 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 सुन ली जिए क्यों पत्रकार महोदे इस देश का कॉंस्टिट्यूशन राइट टू फेथ को एकनॉलेज करता है और हर प्लिटिकल पार्टी का दाइट तो है इंक्लूरिंग दे कमनेस्ट की राइट टू फेथ चाहे हिंदू का मुसल्मानों का उसको अश्योर करें यहां हिंदू का ही राइट यहां पर हिंदियों की बात और दीजिया मेरे को निनन अभी आपने बड़ी कॉंट्रवर्शन चेहला बजाती बड़ बड़ूंगा यहां पर इकने लोग है राज़नीतिकरान और मिस्यूज है इस देश में बगवा का राजनीतिकरान हो रहा है भागवा के नाम पे वोट मांगा जाता है आप अपने प्रणाशार्य को एथिस्ट होने के बाद नास्तिक होने के बाद प्रणाम इस बात पर करता हूँ एक धर्म गुरू है जिसमें वो शौर्य है कि वो सत्ता और सत्ता में तो ताकते हैं उनके खिलाब भी बोल सकता है प्रेम शुक्ला का जब बोले ना अचारे दिपांकर उस तरीके से तो मैं मानूंगा आपको भी धर्म गुरू एक एक सेकिंड बस के दें जो सह सम्मान तालियों से अभिवादन सुईकार करता है आज आप स्वामी धीपांकर को टार्गेट करिये कोई फरक नहीं पड़ता मगर यह यकीन मानिए ना तो स्वामी धीपांकर दबेगा ना रुकेगा ना जुकेगा प्रश्न विवेक भाई से पूछ आपके जरीए एक प्रश्न विवेक भाई से पूछ आपके जरीए 2004 12 नवंबर आधी गुरु शंक्राय चारे जेहंदर सरस्वती को तृकाल संध्या करते हुए कंहीं सब्सक्राइब बाधरस्व पूछ ने किरें सब्सक्राणारी पूछ मढखकानी है हम लोग कुट करते आप उठाइब आ हैं जोकीट करणेण आप छोड़के चले जाए इस जहागड़ा करने वाली आतंकवादी संगठन का ये लोग अपने यहां पर अपनी सरकार के अंडर कार्य करम करा है इन्हें शरम नहीं है और यह एक भगवा सोचकर एक भगवा सोचकर यह मुझसे कह रहे हैं सेना को खूनना देने की बात यह करें यह प्रशन चिन भगवा पर लगा रहे ह सनातन एड्स है यह कहिए मैं दावे से कहता हूं अगर बोन वीटा भी पीले इनके पाव कापेंगे बोल नहीं पाएंगे यही बात बोल कर दिखाए दूसरे मुझा के बारे में जी मैं डंके की चोट मैं डॉक्टर भी बुला ले तो भी नहीं उटकर बोल पाएंगे जो होगा बोला जाएगा देश के खिलाफ क्या क्या काम हो रहा है घ्राम जी है वो ना भाजपा यारस्स के नहीं जबकिनिश पक्ष है तो क्या विपक्षी पार्टियों को वहां जाने में हर्ज है जब वो निश्पक्ष हैं तो आपको भी तो वहां जाना हम भाजपा के कारिक्रम में नहीं जा रहे हैं हमने राम के कारिक्रम नहीं किया हमने भाजपा के कारिक्रम नहीं किया हमने बात को पहले ही कह दिया था बात भगबा की आई देखिए भगवा और अनुसरन करने का परिए चो दिया धर्म करने का परती कि लिखन तुम Nivas ? घ्रति हैं जो ब्रस्त है जो लूटे रहे हैं आपको दो लगता है तो इसे लोगों से हमें अपने भगवा को बचाना जाए अगर भगवा दिपांकर जी पहनते हैं बिल्कुल सम्मान है तो जब भगवा की बात थी यही होती है कि उस भगवा का जो त्याक का प्रतीक है उसको ऐसे लोग ना पहने उसके आरूना ऐसे दूसरी बात मुझे कई बार ऐसा लगता है जब भारती जुनता पर्टी लोग जैश्री राम कहते हैं तो मुझे लगता है इनके उस जैश्राम को चारण में सब कुछ है लेकिन हमारे मर्जादा पुसृत्तम भगवान श्री राम की बात करते हो तो उनकी करुना ले आओ अगर भगवान स्री राम की तुम बात करते हो, तो आम आदी पालते क्या उद्धोश करती है? इनको यह जानना चाहिए कि हमारे देश में कितने बेरोजगार हैं, उनके लिए रोजगार के बोस्ता कैसे होगी, इनकी जिम्मेदारी थी कि आज महगाई के कारण, जिन लोगों के खर्में चुले नहीं जर रहे हैं, उनका चुला कैसे जलेगा, ये एक सत्ता में बैठे लो इनको एकल तक भ्रस्टाचारी कहते थे, आजकर उनके चरणों में बिछे पड़े हैं ये, एकडम से, अब भ्रस्टाचार भी ये बात करेंगे, जिनका एक मंत्री ये कहते थे, किसी पर आरोप लगे त्याक पत्र दे दो, सतेंद्र जैन जो है, वो जेल में रहते वे जेल मंत्री था और रेपिस्ट को थेरपिस्ट बता रहते हैं, ये इनकी तसा थी, संजे सिंग जेल में है, और इनके मनी सिसोधिया के बारे में सुप्रीम कोट कहता है, कि 338 क्रोल रुपेओं के मनी ट्रेल का प्रमाल है, तो प्रमालित भ्रस्ट हैं ये, तो ये देश आमारे म बुलाया, विपक्ष ने ठुकड़ाया, आज का ये देश है मारा, इसी विशे पर ब्रेक के बाद, अजिनके दीवाजी का जबाया था, पार्टिस से लेने की जबद नहीं है, अब आम के सुप्सकार आजब देख रहे हैं, ये देश है मारा, वीकेंड का सबसे बड़ा का कहते हैं कि राम काज करीबे को आतुर, यानि कुछ लोग राम काज करने को आतुर होते हैं, क्या विपक्ष आतुर नहीं हैं, राम काज के लिए ये सवाल जद्दा पूछ रही है, इस दौर में इसकी बात करेंगे हैं 2013 में जिन समाजवादी पार्टी के ये साथी हैं, उस समाजवादी पार्टी की सरकार ने सौामी अवि मुक्ते सुरा नंद को 2013 में लाठियों से काशी की गलियों में पीठा और इनके मुझे कुफ की आवाज नहीं निकली हैं पूरी बाते हैं पहली बात चुकि भश्चाचार की बात यह कर रहे थे यह बिल्कुल ठीक है कि हमारे दो सबसे अच्छा काम किया और उसी सुप्रीम कोट के जस्टिस ने यह कहा कि तुम जो चार्शीट लेकर आये हो दो मिने ट्राइल कोट में नहीं तिकेगा तुम्हारे जितने भी आरोब नहीं मिला वह सारी आरोब हो नहीं का चुकि देखिए बेल देना यह डिपेंड करता है क तो जब तक जाजों ने कहा कि छे मेंने जाज कर लोगे तो हम बेल नहीं जाएंगे तो अगर आउकात हैं इनकी दो साल से ट्राइल नी सुरू करो कहां देखा आपने कि जाज चलती रहे जाए तो तभी मैं कह रहा हूं विश्यांतर वे प्र आप जिस श्यांतर और विश् तो आसी में भी हम भक्त थे नवे में भी भक्त थे उस आंदोलन को हम लोग दो चलाया लेकिन इनकी तो नानी कहती थी कि जहां बावरी का ढाचा डाए वहां मंदिर बने तो मत तो नानी कहती थी केजरिवाल की जनता पार्टी से लेने की जर्वत नहीं है अब हम भी संसकार में चल लिए पहला इस वो का मेरे दादा जिनी सिखाया वो सिखाया कि बालो हम जग्दानन्दा नमें वाला सुरुषती अब पुर्णे पंशेबर से बंड़ी हम जगत्रियम आपसे संसकार लेंगे आप ठेक कभी संक्राचार को गाली देंगे कभी हमारे संसकार को गाली देंगे बिल्कुल जो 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 नहीं आएगा भुत्पिसाच होगा अगर पुरी के संक्राच चाता है कि मैं नहीं आऊंगा अगर क्या भुत्पिसाच है मैं बता दूँ आपको यह यहीं लोग है अगर पार्टी पॉलिटिकली है करेक्ट काम कर रही है इसका खुले रूप चे विरोध नहीं कर रही है किसा मजदारी भी है लेकिन इंडिया अलाइन्स जो करम कर रहा है खास दोर पर कॉंग्रेस सपा और डियम के उस सबका नुकसान हो रहा है पूरे गड़बंदन को पूरे कश्मीर से लेके कन्या कुमारी तक इसका नुकसान हो रहा है देखें उत्तर में स्वामी परसाद मौरा कहते हैं कि हिंदू धरम एक धोका है यहां फिर आप बिहार के अंदर आईए चंदर शेकर फिर कह देते हैं कि राम मंदिर की जगात ऑस्पताल हो जाता और पिर एक चंदर शेकर है मंतरी वो एक बयान दे देते हैं अच्छा उसके बाद मामला खतम नहीं होता कॉंग्रेस में तो खुद दो फार हो गया है कि राम मंदिर की प्रान प्रतिष्टा में कॉंग्रेस के कई नेता कहरें कि ये तो हमारे लिए बहुत सोभाग्य का विश्या हमें बुलाया गया है तो कुल मिलाकर इसका नुकसान पूरे इंडिया एलाइस को रहा है मैं सत्यप्रकाश जी आप मानिये ना मानिये लेकिन 2024 के चुनाव पर इसका असर पड़ेगा ही पड़ेगा आप कुछ कर लीजे आप राम मंदिर की प्रान प्रतिष्टा में इंडिया गटबंदन के अधिकतर दल नहीं जा रहे हैं और उनके साथ चुनाव में आप चले ज गई थी लेकिन सरकार नहीं बन पाई थी अड़मानी जी का एक समय रत्यात्र निकला लगा ये प्रधान मंत्रियों जाएंगे हिंड़त्यों के नाम पर ऐसा नहीं हुआ यह देश बहुत बड़ा विशाल है वेविद संस्कृतियों और सोच विचार वाला देश है मैं यह कह रहा हूँ भगवा केवाल वस्तर नहीं विचारधारा है जो राम भक्तों का उतरेगा नहीं और देश रोधी को चढ़ेगा नहीं और आप लोग लगातार विरोध कर रहे हैं मैं यह पूशना चाहतू हूँ आप दोनों से आप लोकतंत का सबसे बड़ा मंदिर अब जी ट्वटी सम्मेलन वह उसका विरोध कि आपको दिक्कत भाजपास से है कि रामभक्त से है कि यहां के विकास से आप लगा तार विकास की बात करेंगा जब विकास और डेर्ट सोवर्स चलेगा सदन जहां भविस में बैठेंगे लेकिन इस्तिति क्या है बस रोना- रहा हुना है सराम राज की कि बात हो रही है राम राज की बात नहीं हो रही है बिल्किस वाल जैसे जो केस है उन मुद्रियों की जो बात आगा लिएुआट धि की हो एकर इसे बहुत से तो पहले जब कॉंग्रेस की सरकार थी तो फिर कॉंग्रेस नेताओं ने क्यों नहीं सोचा कि हमें भी राम मंदिर बनाना चाहिए इसका इनिशेटिव क्यों नहीं लिया जवाब जवाब मैं बहुत अच्छा प्रश्णा आपने उठाया है ये मामला अदालत के द्वारा तैह हुआ अदालत में मुकदमा आजादी के समय से है और अदालत ने जब पांच जज़ों की खंड़ पीट ने तैह किया कि वहाँ पर ये भूमी पर ये मंदिर बनना चाहिए तो एक नियास गठन की बात अदालत ने की है इस देश की किसी पार्टी और किसी सरकार दे राम मंदिर के निर्मान का कोई फैसला नहीं लिया है तो कोई भी पार्टी हमारी भी पार्टी हमेशा मानती आई कि इस देश की अदालत जो फैसला करेगी उस भूमी के बारे में उस भूमी पर वही निर्मान होगा हम हमेशा उस भूमी पर की गई राजनीती के मुखालफत करते रहे विरोत करते रहे क्योंकि इससे खून बहुत बहा है मेरी बहुत अच्छा सवाल पूचा है इस देश में राम पर गर एक भी खून बहा चाहिए वो किसी ने बहाया वो बहुत बड़ा म अपराद था उसके लिए बारे में किसी पर कोई गोली चली किसी की भी हत्या हुई कोई दंगे में मारा गया इस देश में वो इस देश का नागरिक था चाहे वो किस तरह से लोग जूट पुटे जस्टिस सुधीर अग्रवार इलाबाद हाई कोट में जिन्हों ने राम जरे मुंपर अमले का जज्जमेंट दिया उनका साथ दिन पहले इंटरव्यू दैनिक जागरन प्रकाशित हुआ उन्होंने का कांग्रेस की सरकार मुझ पर लगातार दबाव बना रही थी कि जज्जमेंट न दें 2012 में इलाबाद हाई कोट का जज्जमेंट आ गया 2012 से 17 पांच वर्षों तक जिन दस्तावेजों का अनुवाद होना था सुप्रीम कोट में केस फाइलिंग के लिए समाजवादी पार्टी की सरकार ने उस दस्तावेज का नहीं किया इतना ही नहीं जफर याब जिलानी जो बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी का वकील था उसको एडिशनल एडवकेट जनरल उत्तर प्रदेश में अखिले स्यादों की सरकार ने बनाया और 2019 में कांग्रेस के कपिल सिब्बल कड़े हुए और जैसे आज ये 2024 की चिं आप मंद्र का फैसला नहीं होने दो यह थो हमारा मुद्धा अगर यह बंदध हो गया तो हम करेंगे क्या हमारी दुकान का चलेगी यह भारती जनता पार्टी का प्रदान मंत्री को नहीं जाना चाहिए आपको क्या लगता है कि मैंने कभी देखा नहीं अपने जीवन में के कोई गंगा में खड़े होकर माला गुमाए मैंने कभी मैं नहीं देखा कि कोई राम को जाकर दंडवत प्रणाम करे मैंने नहीं देखा क्कोihi 11 दिन का अनुस्थान करे और अत्मिक साधना को साधने के बाद राम के प्राण पतिश्टा में और अगर कोई चीज बहतर है अच्छी है उसमें कहने से मात्र इसलिए पीछे हट जाईए कि चार लोगों को बुरा लग जाएगा सर बुरा लगता है लगे मगर करोडों लोगों की आखों में उस दिन आसू होंगे क्योंकि 30 साल से एक महिला वों हैं जिनोंने बोला नहीं कि जिस दिन राम की प्राण परतिष्टा होगी मैं उस दिन जैश्री राम कहकर अपने मुख से एक शब्ड बोलोंगी एक जब आप बोल रहे हैं आप खुद भाव को रहे हैं बेसिक राम हम लोगों के लिए भाव का विशे है क्योंकि मुझे मालूम है मेरे गुरु इस लैनिंग है मतलब पिछडापन है यह पूरा अगर जो ऐसा है तो मैं समझता हूं कि पांसवी अर्थविवस्था आप इसी काल में बन रहे हैं अगर आप यह सोचते हैं कि पिछड गए तो जो चांद का अचुता को ना था वहां पर पहला आप लोगों ने यान उतारा यह फर्स्ट होना क्या होता है लेकिन एक भारत में तो विपक्स का एक बढ़ावर रादनेता का काम धर्म उसका विक्तिवत सब्जेक्ट है कि राजनिती आप कितने बड़े भक्ते आपके और इशर के बीच की बात है उसका पब्लिक से क्या लेना देना में प्रदर्शन क प्रदर्शन के लिए फोटो आप्स यह होता है धर्म कोई बात नहीं कोई बात नहीं क्यारा लगता है आप लोग ऐसा बोलते हैं कम से कम और कुछ नहीं पच्चे हस लिए बहुत दिने चंदा को उल्लू बीजेपी के कुछ नेता उन्हें और खास्तव पहिमंता विश्व असरवा ने फोटो ट्वीट करें इंट्रस्टिंग एह राहूल गांदी की वह बाबर की मजार पर गए है 2005 में वह तस्वीर है बाबर की मजार पर जा सकते हैं लेकिन राम मंदिर की प्रान प्रतिष्टा में नहीं आ सकते यह देश सवाल पूचेगा भई राहूल जी से औ कॉंग्रेश पाटी से अच्छा यह एक बात कहूं मैं बहुत बड़ा इंतजार कर रहा था इस देश में धरम कभी निजी विशे नहीं हो सकता यह सब लोग समझ लिए आप घर पर साधना करते हैं परिवार पर असर पड़ता है परिवार पर साधना करते हैं शेहर पर असर पर असर पड़ता है और शेहर में साधना होती है तो राष्ट पर असर पड़ता है आप अगर चाहें आपकी साधना का इन पर क्यों नहीं असर हो रहा देखिए मैं और यह यह हमारे बड़े प्यारे संत हैं बहुत अच्छे हृद्ए के हैं बाए करता हूँ सालों पहले इन से मिला था तब राम मंदिर नहीं बना था तब यह मेरे सामने भी रोय थे कि मेरे रामलला सुनीजे अरे पहले बोलने दिए टेंट में हैं और मैं तो घैर न्यूट्रल आदमी लेकिन मुझे लगा कि एक आदमी वो इतना इमोशनल हो सकता है अर कि आपकी नाज़घी तो है और मुझे लगता कि मंदिर बनने जब तक पूरा सब्हूरों का तक रहेगी वह लेकिन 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 रिंत दिए यहां परनाराज हो रहे है लेकिन वीवेश यहाँ पर लोग नालाज हो रहे हैं प्रधान मंद्री ने एक भजन दूब पड़िकर । ये है जर्मनी की सिंगर कैसेंड्रा जिन्नों ने यह सुन्दर भजन गाया है बताइए हिंदुस्तान में राम को लेकर क्या कुछ कह रहा है विपाक्ष लेकिन विदेशों से देखिए क्या कहा जा रहा है और एक नहीं है ऐसे भजन कई सारे हैं मैं तो इसलिए अपसे नहीं कपसे मुझे याद है ताल का टोरा में पहली बार बुला था कि जो राम का नहीं वो किसी यह वहाँ पहली बार बुला था उसके बास से यह बहुत प्रचलित हुआ मगर दो शब्द कहना चाहता हूं कि हमारा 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 है अधर देख मारा सोच-के देखो इस प्यारा क्या होगा मैं एक चीज केहना चाहता हूं कि मेरी मुस्लिम बहन बैटी है भाई बैटा है हम लोग उस देश में रहते हैं जहां रसकान कहते हैं कि आज खेलूंग हो ली रस audit कह बिस्म यल्ला हम लोग उस डेश में हैं जहां हमारे सन्यासी कहते है कि छाप तिलक सब चीनों तो से नए ना मिलाए के राजनीती के खिलाफ जब बात आती है तो राम कनकन में हैं और जब किसी को राम पर राजनीती करनी होती है तो वह कहते हैं राम बस मंदिर में हमारा हमारा हमारी आस्था तो राम नीती में है और हम राम के साथ राम नीती यही है कि राम जी का भविदी मंदिर का निर्मान हो रहा है और जो है और जो भारत जो है आदित तक पहुंच रहा है आदित हमारा जो सूरे तक जो है जो बाबर की मजार पर खड़े है उनको बाबर का वंसुज होने पर गर्व है हम राम के मंदिर में खड़े हैं लेकिन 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 इंट्रेस्टिंग है कि सोनिया जी पोप को चिठी लिख सकती है लेकिन राम मंदिर में नहीं जा सकती यह सवाल खड़े होंगे और यह जब सवाल खड़े होंगे तो भारी पड़ेंगे में और इसके अलावा अगर हम पॉलिटीकली देखे तो पॉलिटीकली मेसेजजिंग क्या है लेकिन संजीव जा और प्रेम शुकला और सत्य प्रकाश जी आपसे मेरा यह बहुत सीरिस सवाल है नितीश बाबु जाएंगे प्रान प्रतिश्टा में नितीश बाबु हर राव दबे शब्दों में मान रहे है प्रेम शुकला लास्ट वर्ड निश्चित तोर पर आप प्लिटीकली कैस्ट करना चाहते हैं आरो पाफरी हमारे लिए राम राजनीत कि विसने राम के साथ हम 89 में भी थे 90 में भी थे 2014 में थे 19 में भी थे भविश में भी रहेंगे राम हमा अब तो में हम बहुत है तो फिलाल ये देश है हमारा कि आज के अदिशिन को यही समाप करते हैं उमीद है आजका का प्लिट प सबको मेरा नमस्कार आप सबको मेरा पढ़र नाम आप सबको घ्रनिवाद आप सूडियो बहें और महमानों को भीधन्यवाद फिलाल इसकाiliव मेता ही राम राम नमस्कार